हेलो दोस्तों, Techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Samsung Galaxy A51 के One UI 3 based on Android 11 के अपडेट के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूँ दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। यहाँ पर फाइनली Samsung की तरफ से A51 में One UI 3 based on Android 11 का अपडेट जो है रोल आउट होना चालू हो गया है। यहाँ पर देखेंगे न्यू अपडेट का जो वर्जन है Samsung का जनरली दोस्तों बहुत लंबा रहता है इसका वर्जन नेम, तो यहाँ पर देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर मैं दिखा रहा हूँ। और साथ ही दोस्तों न्यू अपडेट का जो साइज है लगभग दो जीबी के आसपास देखने को मिलता है। तो यह था दोस्तों Samsung Galaxy A51 का बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की, चेंज लॉग की, कि क्या फीचर्स ऐड हुए हैं, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं और कौन से मंथ का सिक्योरिटी पैच मिलता है उसके बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर फर्स्ट फेब 2021 का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये फरवरी का अपडेट है और फरवरी मंथ का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है इस अपडेट के थ्रू, जो कि अच्छी बात है दोस्तों। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे स्क्रीन के ऊपर मैं इसका full update log change log दिखा रहा हूँ Samsung A51 का। तो आप दोस्तों वीडियो को पॉज करके आप इसे पढ़ सकते हैं और अच्छे से देख सकते हैं। जहां पर दोस्तों बात करते हैं इसके फीचर्स की, तो यहां पर दोस्तों न्यू यूआई मिलता है, साथ में दोस्तों android 11 का अपडेट जो है देखने को मिलता है one ui 3 के साथ में, जहां पर आपको बहुत सारे फीचर्स ऐड हुए हैं, कुछ फीचर्स को ऑप्टिमाइज किए हैं, जैसे कि यहाँ पर देखेंगे वन टाइम परमिशन का है, डिजिटल वेलबींग का है, प्राइवेसी कंट्रोल का है, बैटरी पावर को भी यहाँ पर इम्प्रूव किया है, परफॉर्मेंस इम्प्रूवमेंट हुआ है, WiFi direct, dual messenger, other apps को सेपरेटली अपडेट देखने को मिलता है। साथ में दोस्तों इसमें एसडी कार्ड से डायरेक्ट आप फाइल शेयर वगैरह कॉपी वगैरह कर सकते हैं। क्रोमकास्ट वगैरह को यहाँ पर और भी ज्यादा अच्छा से इम्प्रूवमेंट किया है। तो ऐसे दोस्तों बहुत सारे फीचर्स हैं जिसमें one UI 3 based on Android 11 का फीचर्स देखने को मिलता है। दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके और भी अच्छे से पूरा पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। तो ये था दोस्तों Samsung Galaxy A51 का full update log change log, जो कि one UI 3 based on Android 11 का है। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा दोस्तों तो टू वीक वेट कर लीजिए दोस्तों, ये अपडेट आपको टू वीक के अंदर जो है देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों बस इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।